हेलो फ्रेंड्स, मैं आरती आप सभी का welcome करती हूँ मेरे चैनल Learn Lively पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर स्पीच। तो दोस्तों, आप अपनी स्पीच की शुरुआत कैसे करें, आप अपनी स्पीच की अंत कैसे करें, आप अपनी स्पीच में बीच में क्या बोलें, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। तो दोस्तों, आइए हम अपने भाषण, अपनी स्पीच को तैयार करते हैं। सभी को मेरी ओर से शुभ प्रभात। यहाँ उपस्थित होने के लिए आप सभी को धन्यवाद। इस विशेष अवसर पर मैं आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर एक स्पीच देने जा रही हूँ। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि मुझे इस कार्यक्रम की मेजबानी और एक स्पीच देने का अवसर मिला है। सबसे पहले मैं CEO, निदेशक मंडल और इस संगठन की प्रबंधन समिति के प्रति अपना आभार व्यक्त करना चाहूँगी, जो काम और समाज की महिलाओं के सशक्तिकरण के महत्व पर बहुत जोर देती है और इस प्रकार हमारी कंपनी हर वर्ष इस समारोह को अत्यंत उत्साह और जोश के साथ मनाती है। इस संगठन का एक हिस्सा बनना वास्तव में मेरे लिए एक सम्मान है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस वह दिन है जो विशेष रूप से महिलाओं के लिए समर्पित है। हर किसी के जीवन में एक महिला का उपस्थित होना बहुत जरूरी होता है। इस दुनिया में महिलाओं के बिना जीवन संभव नहीं है। प्रत्येक लड़की जिसका जन्म होता है उसे विरासत में महिला की विशेषताएं मिलती हैं। महिलाओं में देखभाल, स्नेह और अंतहीन प्यार करने की विशेष भावनाएं शामिल होती हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पूरे उत्साह से पूरे विश्व में मनाया जाता है। अब हर वर्ष इसे 8 march को मनाया जाता है। इस दिन का जश्न मनाने के पीछे का एजेंडा महिलाओं को सशक्त बनाना है, जो अपने जीवन में सभी बाधाओं से गुजर चुकी हैं। यह उनका सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक अधिकार है और साथ ही इससे लिंग समानता को भी बढ़ावा मिलता है। नारी यह कोई सामान्य शब्द नहीं है, बल्कि एक ऐसा सम्मान है जिसे देवत्व प्राप्त है। नारियों का स्थान वैदिक काल से ही देवतुल्य है, इसलिए नारियों की तुलना देवी देवताओं और भगवान से की जाती है। जब भी घर में बेटी का जन्म होता है तब यही कहा जाता है कि घर में लक्ष्मी आई है। जब घर में नवविवाहित बहू आती है तब भी उसकी तुलना लक्ष्मी के आगमन से की जाती है। क्या कभी आपने सुना है कि बेटे के जन्म पर ऐसी तुलना की गई हो कि घर में कुबेर आए हैं या विष्णु का जन्म हुआ है? नहीं, यह सम्मान केवल नारी को प्राप्त है, जो कि वेदों पुराणों से चला आ रहा है, जिसे आज के समाज ने नारी को वह सम्मान नहीं दिया जो जन्म जन्मांतर से नारियों को प्राप्त है। हमेशा ही नारियों को कमजोर कहा जाता है और उन्हें घर में खाना बनाकर पालन पोषण करने वाली कहा जाता है। उसे जन्म देने वाली एक अबला नारी के रूप में देखा जाता है और यह कहा जाता है कि नारी को शिक्षा की आवश्यकता ही नहीं, जबकि जिस भगवान को समाज पूजता है वह नारी का स्थान भिन्न है। माँ सरस्वती जो विद्या की देवी है वह भी एक नारी है और यह समाज नारी को ही शिक्षा के योग्य नहीं समझता। माँ दुर्गा जिसने राक्षसों का वध करने के लिए जन्म लिया वह भी एक नारी है और यह समाज नारी को अबला समझता है।
कहाँ से यह समाज नारी के लिए अबला, बेचारी जैसे शब्द लाता है एवं नारी को शिक्षा के योग्य नहीं मानता, जबकि किसी पुराण, किसी वेद में नारी की यह स्थिति नहीं जो इस समाज ने नारी के लिए तय की है। ऐसे में जरूरत है कि महिलाओं को ही अपनी शक्ति समझने की और एक होकर एक दूसरे के साथ खड़े होकर स्वयं को वह सम्मान दिलाने की जो वास्तव में नारी के लिए बना है। वुमेन डे प्रतिवर्ष 8 march को मनाया जाता है, लेकिन आज जो औरत की हालत है वो किसी से नहीं छिपी है और ये हाल केवल भारत का ही नहीं पूरे दुनिया का है, जहां नारी को उसका औहदा नहीं मिला है। सिर्फ एक दिन उसके नाम कर देने से कर्तव्य पूरा नहीं होता है। आज के समय में नारी को उसके अस्तित्व एवं असीमता के लिए प्रतिपल लड़ना पड़ता है। यह एक शर्मनाक बात है कि आज हमारे देश में बेटी बचाओ जैसी योजनाएं हैं। आज घर में बेटी को जन्म देने के लिए सरकार द्वारा दबाव बनाया जा रहा है। क्या बेटियां ऐसा जीवन सोचकर आती हैं जहां उसके माँ-बाप केवल एक डर के कारण उसे जीवन देते हैं? समाज के नियमों ने समाज में कन्या के स्थान को कमजोर किया है, जिन्हें अब बदलने की जरूरत है। आज तक जो हो रहा है उसे बदलने की जरूरत है, जिसके लिए सबसे पहले कन्या को जीवन और उसके बाद शिक्षा का अधिकार मिलना जरूरी है, तभी इस देश में महिला की स्थिति में सुधार आएगा। हमें अपने सभी प्रयासों को जारी रखना चाहिए। पुरुषों के मुकाबले महिलाएं किसी भी रूप में कम नहीं है, यह सिर्फ हमारी मानसिकता है। प्रत्येक महिला को अपना महत्व समझना चाहिए और उनमें अपनी प्रगति के लिए प्रयास करने का साहस होना चाहिए। पूरे संगठन की तरफ से यहाँ मौजूद हर महिला को महिला दिवस की शुभकामनाएं। महिला शक्ति अविश्वसनीय है और इसे कुछ शब्दों के द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सकता है। धन्यवाद। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मददगार होगा। मैं आपको फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखें, खुश रहें।